बंगाल में लड़की का शव पुलिस ने सड़क पर घसीटा, पूरी टीम पर ग्रामीणों ने पत्थर फेंके, परिवार का आरोप, रेप के बाद हत्या की गई। जी हां, पश्चिम बंगाल के Uttar Dinajpur जिले में एक दलित नाबालिग के साथ कथित रेप और हत्या के बाद जमकर हिंसा हुई। ग्रामीणों ने युवती का शव लेने आए पुलिस कर्मियों पर पत्थरबाजी की। भीड़ को कंट्रोल करने के लिए आरएएफ के जवानों को बुलाना पड़ा। पुलिस ने आंसू गैस के गोले छोड़े और लाठीचार्ज भी किया। लड़की का शव घसीटे जाने की घटना शुक्रवार की है और इसका वीडियो शनिवार से वायरल हो रहा है। भाजपा के IT cell के प्रमुख अमित मालवीय ने इस घटना का वीडियो शेयर किया है। राष्ट्रीय बाल संरक्षण आयोग एनसीपीसीआर के अध्यक्ष प्रियंक कानूनगो आज पीड़ित के परिवार से मुलाकात करने दिनाजपुर जाएंगे। कानूनगो ने ट्वीट कर कहा था, बच्ची का सामूहिक बलात्कार और हत्या की गई। शव को अपमानजनित करने का आरोप पुलिस पर है। राज्य सरकार को सूचना दी थी, कोई उत्तर नहीं मिला है। पुलिस का कहना है कि लड़की लापता थी, लेकिन उसके परिवार ने कोई शिकायत दर्ज नहीं कराई। बाद में लड़की का शव Kaliyaganj इलाके में नहर में तैरता मिला। पुलिस जब शव को लेने पहुंची तो लोगों के विरोध का सामना पुलिस को करना पड़ा। पुलिस ने पत्थरबाजी शुरू कर दी। पुलिस के मुताबिक पोस्टमार्टम की प्राथमिक रिपोर्ट में मौत का कारण जहरीले पदार्थ का खाना बताया गया है। पुलिस ने कहा कि उन्होंने इस घटना के सिलसिले में 20 वर्षीय एक युवक को गिरफ्तार भी किया है। उन्होंने कहा कि लड़की और आरोपी एक दूसरे को जानते थे। उत्तरी दिनाजपुर के एसपी सना अख्तर ने बताया कि पुलिस जब पोस्टमार्टम के लिए लड़की का शव लेने गई तो उन्हें लोगों के विरोध का सामना करना पड़ा। इसके बाद पुलिस को शव कब्जे में लेने के लिए लाठीचार्ज करना पड़ा। हिंसा में शामिल कुछ प्रदर्शनकारियों को हिरासत में लिया गया है। अधिकारियों के मुताबिक पुलिस कार्रवाई में तीन लोग घायल हो गए हैं और उन्हें रायगंज सरकारी मेडिकल कॉलेज अस्पताल में भर्ती भी कराया गया है। मामले को लेकर भाजपा IT cell के प्रमुख अमित मालवीय ने अपने सोशल मीडिया हैंडल पर वीडियो शेयर कर पोस्ट लिखा, पश्चिम बंगाल पुलिस जिस शव को असंवेदनशीलता से घसीट रही है वो Uttar Dinajpur के Kaliyaganj में राजवंशी समुदाय की एक नाबालिग रेप और murder पीड़िता का है। ऐसे जल्दबाजी अक्सर तब देखी जाती है जब मकसद सबूतों को खत्म करना या कमजोर करना और अपराध पर पर्दा डालना होता है। बंगाल में विपक्ष के नेता और भाजपा विधायक Suvendu Adhikari ने कहा कि हमें पीड़ित परिवार से मिलने नहीं दिया गया, उन्हें धोखे से एक पुलिस स्टेशन ले जाया गया और वहां जबरदस्ती बैठा दिया गया। स्थानीय भाजपा सांसद देवाश्री चौधरी ने घटना की जांच सीबीआई से करने की मांग की है। वहीं राज्य की महिला और बाल विकास और सामाजिक कल्याण मंत्री डॉक्टर शशि पंजा ने आरोप लगाया है कि भाजपा नेता को भ्रमित कर उन्हें उकसाना चाहते हैं। दोस्तों, आप इस पर क्या कहना चाहते हैं? आप अपनी राय हमारे साथ कमेंट बॉक्स में जरूर रखें। Thank you. देखते रहिए Sach Ki Aawaz.